नमस्कार दोस्तों आज हम देखने वाले हैं कि हिंदी फॉंट डाउनलोड कैसे करे या इंस्टॉल कैसे करे अपने कम्प्यूटर पे इसकी बहुत जरुरत पड़ेगी अगर आपको तंबनेल जो है यूट्यूब तंबनेल हिंदी में करना है तो इसका इस्तमाल आप कर सकते हैं या फिर आपको कोई भी ऐसा letter देजना है जो भी है अपने हिंदी में करना है या फिर YouTube का जो title हिंदी में करना है ये एक तरीका है जैसा कि आप ये कर सकते हो तो सबसे पहले आपको ये जो हिंदी font है उसको पहले download करना पड़ता है अपने system में इसके लिए हम देखते हैं यहाँ पे एक website है हिंदी-font.com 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 यहाँ पे आप जा सकते हैं फिर यहाँ पे आपको ये fonts करके एक button है सबसे पहले तो आपको home page पे बहुत सारे font लिखेंगे आप इस में से choose कर सकते हो, select कर सकते हो यहाँ पे आपको लिखेगा कि कितने सारे logo ना इसको download किया, इसका rating कैसा है वगेरा वगेरा मैं यहाँ पे fonts and most downloaded fonts, जो दूसरा link है यहाँ पर, मैं यहाँ पे click करने वाली हूँ क्योंकि मैं मुझे ऐसा जो font चाहिए जो बहुत लोगों ने use किया है, तो उसका rating भी अच्छा होगा, सब ने use किया है, इसका मतलब है वो थोड़ा ठीक ठाक होगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे ज़्यादा जो download हुआ है, वो है क्रुटी देव, 010 font अगर इसके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए, तो आप इसको click करके, यहाँ पे इसका details जो है, देख सकते हैं इसमें यह जो character map है, इसके जो similar fonts है, वगएरा वगएरा सब दिखा रहेगा, इसका zip file है, 31KB का zip file है, फिर इसका screen shots भी दिखेगा आपको तो आप यहाँ पे जो भी test कर सकते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे इसका दिखेगा, कि यह thumbnail, तो यहाँ पे दिखेगा कि कैसे यह दिखने वाला है, तो अगर आपको पसंद है तो इसको आप download कर सकते हो दूसरा जो बहुत रचलित है, वो है mangal font, mangal font अचली windows में, word में, कभी-कभी integrated भी दिखता है आपको यह भी अच्छा font है, इस्तमाल करने के लिए और यहाँ पे mangal bold भी है, फिर बहुत सारे font है, आपको कौन सा जो है download करना है, आप कर सकते हैं मैं यहाँ पे यह वाला, जो है khrutidev010 यह download करने वाली हूँ, तो यहाँ पे मैं click करने वाली हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं, download button, यह मत click कीजेगा, यह google adsense है, यह google ad है, यह correct नहीं है, यह click करना है, तो मैं यह click करने वाली हूँ, और इसको मैं अपने system में install करने वा के उपर निर्भर करेगा, कि कितना समय लगेगा यह download करने को, तो यह मैं zip file पहले save कर रहे हूँ, अपने system पे, अभी जो है, मैं वो zip file जो है, वो double click करके open करने वाली हूँ, install, तो यहाँ पे मैं, मुझे एक option है, यहाँ पे लिखाए install, तो इसको install करते हैं, तो आ रहा है कि installing the font, तो आप जो है drop down, यह fonts का जो drop down है, यहाँ पे click कीजिए, और अपना जो font है, वो select कर सकते हो, तो select करने के बाद, अगर आप इसमें कुछ भी type करोगे, तो वो हिंदी में आएगा, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो, कि मेरा थोड़ा गड़वर हो रहा है, मैं कुछ और ही type कर रहे हो, और ही कुछ आ रहा है, यह क्यों है, क्योंकि यह अगर आपका windows operating system पूराना है, तो आपको manually अभी control panel में जाके setup करना पड़ेगा, font installation करना पड़ेगा, तो यहाँ पे आप control panel खोलिए, तो मैंने regional करके यहाँ पे select किया, तो यह आया, तो फिर करना है, region and language, इसके बाद आपको यह keyboards and other input languages, change keyboards पे click करना है, यहाँ पे आपको हिंदी में keyboard, देवन आगरी, इसको select करके, आप यह भी भी कर सकते हो, तो ऐसा दिखेगा आपका keyboard है, इसका भी preview करके दिखते हो है, तो फिर इसको ok करना है, तो अभी यह add हो गया आपके keyboards में, एक तो English keyboard है, United States English and दूसरा जो है, Hindi keyboard है, फिर इसको apply करते है, and ok, तो आप अभी Hindi में type कर सकते हो, यहाँ पे आप इदर font select कीजे, और इदर type कर सकते हो, अगर आपको यह जो keyboard है, इसको आप यह font को match कैसे करना है, देखना है, तो वही website में आपको यहाँ पे एक लिंक है, character map, this is the character map, the diagram maps the keys on your keyboard with the equivalent characters in this Prutidev font, तो आप इसका भी, you know, मदद ले सकते हो, यह जो आपको सर या फिर कुछ टाइप करना है, तो यह कहाँ पे है, आपके keyboard में, यह बताएगा, यह mapping, तो आप यह से इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, तो यह था एक तरीका आपको, हिंदी font अपने system में कैसे install करें, हम देखेंगे, और एक तरीका देखेंगे, कैसा इस्तेमाल करना चाहिए, और वो मेरे साब से इस तरीके से थोड़ा आसान है, क्योंकि मुझे यह mapping बहुत मुश्किल परता है, बट फिर भी मैंने यह install करके रखा है font, क्योंकि जब मैं अपना thumbnail बनाऊंगी, तो मैं वो जो मेरा free site है, वहां से यह जो local font है, जो मैंने अपने system में install किया font है, वो इस्तिमाल कर सकते हैं, तो उस time में यह वाला जो है equity font, वो select करके install कर सकते हैं, वो जो thumbnail है वो अच्छा बना सकते हो, नहीं तो क्या है ना, जब आप यह site पे जाके thumbnails बनाते हो, जो online sites है, और जब आप save करते हो, तो वो जो है पूरा hindi वो पैचानता नहीं है, और उसको वो unicode character जो है वो पैचानता नहीं है, तो वो junk डाल देता है, वो आपर dots and slashes and hash पता नहीं क्या क्या डाल देता है, तो वो बिल्कुल आपका flop हो जाता है, तो अज़र आप यह ऐसा पहला अपना system में install कीजिए, डाउनलोड करके, फिर आप thumbnail बनाओ, तो वो mapping हो जाता है and फिर आपको जब save करना है, तो वो अच्छे से save कर देता है, आपके thumbnail और जो भी formatting है, सब कुछ intact रहता है, तो यह ता कैसे डाउनलोड करें, आप Hindi fonts, तो फिर से देखते हैं एक बार, आप हिंदीfonts.com वेबसाइट पे जा सकते हो, या फिर Google में आप download Hindi fonts भी type कर सकते हो, तो आपको बहुत सारी sites मिलेंगे, मैंने यहाँ से डाउनलोड किया, फिर मैंने यहाँ पे fonts and most downloaded fonts select किया, यहाँ से मैंने जो देखा, जो बहुत demand में है, वो ही लिया, तो खुती देव है, मेरे system में already और एक font installed था, तो वो भी मैं कभी-कभी use करती हूं, तो यह दो font है, इसके बाद इसके उपर click करना है, यहाँ पे download लिंक आएगा, वहाँ पे click करना है, यह वाला grey वाला, और फि कीजिए, यह Google Adsense है, फिर आपको यहाँ पे screenshot में सब कुछ दिखेगा, कि आप कैसे like, कुछ type किया, तो कैसे दिख़गा यहाँ पे, यह सब दिखेगा, तो मैंने यहाँ पे अपने keyboard पे H type किया, तो ऐसे E आया, अगर मैं A type कर दी हूं, तो dot आ रहा है, अगर मैं O type कर दी आ रहा है, तो आप इसका भी सहारा ले सकते हो, to find out कौन सा की, कौन सा character से mapped है, या फिर आप यहाँ से भी ले सकते हो, यहाँ पे character mapping दिखाया गया है, तो आपको जो भी ऐसा type करना है, उसका mapping position यहाँ पे है, तो यह था एक तरीका, आप Hindi font डाउनलोड कैसे करे और install कैसे करे अपने computer पे, so thank you दोस्तों, और like करना मत दिलेगा, और subscribe कीजिए, comments मी छोड़िये, क्योंकि मैं हर एक comment पढ़ती हूँ, और अगर मुझे, आपने कुछ सवाल छोड़ा, तो मैं अगर मुझे पता है उसका answer, तो मैं जरूर reply करूँए, and thank you so much.